रब ज़िदनी इल्मा।
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. Hope you all are going well. Welcome back on my YouTube channel Knowledge Caption. Fundamentals of Public Relation MCM 401 की हम लोग सीरीज़ कर रहे हैं। आज उसका लेसन नंबर 17 है। उम्मीद है कि आप सब लोग पब्लिक रिलेशन की मीनिंग्स को, इसकी जो फंक्शंस हैं उसको अच्छी तरह समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी मैं साथ साथ रिपीट और रिवाइज़ करती रहूँगी ताकि आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग और जो भी कन्फ्यूजन है वो दूर हो और अंडरस्टैंडिंग मज़ीद बढ़े। ठीक है, तो लेसन की डिटेल की तरफ आने से पहले मेरी आप सब लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, काइंडली इस चैनल पे अगर तो आप लोग न्यू हैं, इस प्लेटफॉर्म पे न्यू हैं, इसको सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, वीडियोस को कमेंट करें। ठीक है, अपनी कीमती राय से मुझे ज़रूर बताया करें और मेरी बहुत रहनुमाई होती है कि आप लोग क्या चाह रहे हैं, क्या हमें मज़ीद इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए। आपकी गाइडलाइन से मैंने बहुत कुछ मज़ीद किया है, तो उम्मीद है आप लोग नेक्स्ट भी जो अपनी बातों की शेयरिंग है उसका सिलसिला जारी रखेंगे। Thank you so much. आज हमारा टॉपिक है जिसका लेसन नंबर है, उसका टॉपिक है role of public relation in marketing. हम लोगों ने प्रीवियस लेसन्स में सब कुछ पढ़ा है कि रोल ऑफ पब्लिक रिलेशन जो है वो लेबर्स में किस तरह है, रिलीजन्स में किस तरह है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में कैसे प्ले कर रहा है। तो इसमें आज हम पढ़ने जा रहे हैं मार्केटिंग में। जैसा कि अगर मैं आपको प्रीवियस लेसन में से थोड़ा सा बताऊं कि पब्लिक रिलेशन का रोल क्या होता है, इटसेल्फ पब्लिक रिलेशन क्या फंक्शन कर रहा है, पब्लिक रिलेशन क्या करता है, मार्केट में इसका क्या रोल है। पब्लिक रिलेशन जो है वो पॉजिटिव इमेज को बिल्ड करने में और जो ताल्लुकात हैं कंपनी के, ऑर्गेनाइजेशन के, इंस्टीट्यूशंस के, कस्टमर्स के साथ, उनकी पब्लिक के साथ, उन्हें मेंटेन करने में अपना किरदार अदा करता है ये डिपार्टमेंट। ठीक है, अब मार्केटिंग में क्या करता है कि जो पब्लिक रिलेशन है, एक तो लोगों में अवेयरनेस और एजुकेशन देता है, मार्केटिंग एजुकेट करता है, मार्केटिंग एजुकेट करता है लोगों को। ठीक है, किसी प्रोडक्ट के बारे में कोई कन्फ्यूजन आ रही है या कोई प्रोपेगेंडा चल रहा है तो उसके बारे में आपको बहुत अच्छे से राय देगा और आपकी जो कन्फ्यूजन होगी उसे दूर करने में अपना किरदार अदा करता है। ये इसका ओवरव्यू था। आगे हम पॉइंट बाय पॉइंट पढ़ते हैं कि पब्लिक रिलेशन क्या करता है। एक तो पब्लिसाइंग न्यूज़ इवेंट, अक्सर मार्केट में कोई ना कोई इवेंट्स होता है तो उसकी जो न्यूज़ होती है उसे पब्लिसाइज करता है। प्रमोटिंग एस्टेब्लिश्ड प्रोडक्ट्स और सर्विसेज, जो प्रोडक्ट है उनकी सर्विसेज को जो है वो क्या करता है, प्रमोट करता है, प्रमोशन में इस्टेब्लिश करने में। उसके बाद क्या है उसका जो थर्ड है वो है कि फेवरेबल रिप्यूटेशन है जो कंपनी की, उसको क्रिएट करने में अपना किरदार अदा करता है, अरेंज करता है और पब्लिसाइज करता है। Public appearance of marketing spokesperson, ठीक है, उसको करता है। फिर आ जाता है आपका कि प्रोहिबिटिंग Probing public opinion, जो पब्लिक ओपिनियन आ रही है उसके बारे में क्या है, वो इदारे को और पब्लिक को साथ में अटैच करने में एक ब्रिज की तरह का ये किरदार अदा करता है, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं कि जो न्यूज़ कवरेज हो रही हैं, सेल्स कॉन्फ्रेंस हो रही हैं, उसके बाद ट्रेड शोज़ हो रहे हैं, इन सारी चीज़ों को प्रमोट करता है। Assisting in program concerning communique sorry consumerism consumerism मतलब कि क्या है कि जो असिस्टिंग करता है प्रोग्राम में जो जो चीज़ें कंज्यूम की गई हैं उसको सारे को असिस्ट करता है। अब जो पीआर है वो इसमें चार पीस बड़े अहम किरदार अदा करते हैं। जो पब्लिक रिलेशन है वो चार पीस को अगर हम उनको उठा लें तो हमें इसे सारी गेम समझ आ जाएगी कि मार्केट में जो पब्लिक रिलेशन है वो किस तरह से काम करे। जैसे कि आपके सामने एक चार्ट बना हुआ है, four Ps to PR role in marketing कैसे आ जाता है पब्लिक रिलेशन में। पहले पी से पहले पी से इन्होंने क्या लिया है, प्रोडक्ट, ठीक है, P for product, P for place, P for price and P for promotion. ये चार पीस हैं। अगर आप इनको समझ जाएं तो आपको सारी जो मार्केटिंग है हो रही है इसमें इसकी जो भी गेम होती है पीआर में और उसको अच्छा स्टेब्लिश करने में बहुत अच्छे से आप इसकी मीनिंग समझ जाते हो। अब हम one by one in P को समझेंगे कि ये फोर पीस क्या किरदार अदा करें। The first P है, जो कि फर्स्ट पी है वो डिनोट्स करता है किसको, प्रोडक्ट को। मीनिंग क्या है, thereby the PR determines, determines करता है the feature by ascertaining in quality and standard, ठीक है। प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है, उसका स्टैंडर्ड क्या है, उसको डिटरमाइन करता है। First P stand for product, product mean उसकी क्वालिटी को डिटरमाइन करना। सेकंड पी उसका क्या मतलब होता है, pertain to the place, place में क्या होता है, origin and the origin and the territory of marketing. ये मार्केटिंग कहाँ ओरिजिन करती, ओरिजिनेट करती है, कहाँ से ओरिजिनेट हुई है। जैसे फलां मार्केट के जो है हेड है वो फलां जगह पे है, ठीक है, वो फलां से ओरिजिनेट हो रही है। The third P determines the price, price क्या होती है, keeping the minds the market, ठीक है, मार्केट में जो आ रही है एक्सेप्टेबिलिटी क्या है, अक्सर जो होती हैं चीज़ें बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं, कुछ ये है कि जो पब्लिक के लिए आपके लिए एक्सेप्टेबिलिटी क्या है, एंड the prevalent competitions, और आप उसकी दूसरे के मुकाबले में आपकी प्राइस कहाँ स्टैंड कर रही है, ठीक है, क्या उस जगह पे स्टैंड करती है जिसे पब्लिक अंडरस्टैंड कर सके कि हाँ इसकी प्राइस इतनी अगर लगा दी गई है तो वो ठीक है, ठीक हो गया। लाइक कि खादी का ब्रांड है, गुल अहमद है, तो उन दोनों में चलेगा कि यहाँ पे एम्ब्रॉयडरी ड्रेस जो है वो पाँच हज़ार से स्टार्ट होता है, खादी में कितने हज़ार से स्टार्ट है, ये कॉम्पिटिटिव सारी स्टडीज़ आ जाएगी प्राइस में आपका। जो फोर्थ पी हमारा स्टैंड करता है उसका रोल होता है प्रमोशन ऑफ the product, किसी प्रोडक्ट की प्रमोशन को प्रोडक्ट के प्रमोट करना, ठीक है। The PR and marketing mix, इसमें क्या आ जाता है, मार्केटिंग मिक्स में क्या आता है, सबसे पहले जो आ जाता है आपका कॉन्सेप्शन आ जाते हैं, इनोवेशंस क्या आ रही हैं हमारी, और मॉडिफिकेशन नई चीज़ें क्या आ रही हैं ऑफ न्यू प्रोडक्ट, इन सब के बारे में आप लोगों को स्टडी करना होता है, देखना होता है, जायज़ा लेना होता है। The place of the product in product life cycle, product की जो लाइफ साइकिल है उसमें आपकी प्रोडक्ट कहाँ पे खड़ी है, ठीक है। क्या किसी कोई प्रोडक्ट ऐसी होती है जिनकी मांग बहुत ज़्यादा होती है, कुछ मिलती जुलती प्रोडक्ट्स जैसे कि सारे ब्रांड्स गुल अहमद गाड़ी सब कम्पीट कर रहे हैं, सभी एक दूसरे के मुकाबले में खड़े हैं प्रोडक्ट लाइफ साइकिल में, ठीक हो गया। उसके बाद आपकी मार्केटिंग रिसर्च, मार्केटिंग रिसर्च यही होती है कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो और आपके कंपटीटर कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। नेमिंग एंड ब्रांडिंग, ब्रांडिंग का नेम क्या है, उसके जो नेम है वो क्या है, प्रोडक्ट इमेज कैसा है, मार्केट सेगमेंट कैसे हैं आपके, फिर आपकी आ जाती है प्राइसिंग कैसी है, product mix, rationalisation and standardisation है, फिर पैकेजिंग आपकी कैसी है जो कि दूसरे चीज़ों को से आपको मुमताज़ बनाती है, आपके अंदर कुछ डिफरेंट और यूनिक लाती है, वो सारी चीज़ों को आपने देखा। डिस्ट्रीब्यूशन कितनी है आपकी, सेल्स फोर्स कितनी है, मार्केट एजुकेशन कैसी है, आप लोगों को कितनी अपनी मार्केट के बारे में कितना एजुकेट करेगा, लोग आपकी तरफ खींचे चले हैं। Corporate and financial public relation कैसे हैं आपके। इसके बाद आता है टेस्ट मार्केटिंग कैसी है आपकी, एडवर्टाइजिंग कैसी है, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कैसी है आपकी, एडवर्टाइजिंग रिसर्च कैसी है आपकी, sales promotion, the after market, ठीक है, आफ्टर सेल्स सर्विस, इन सारी चीज़ों को देखना होता है आप लोगों ने कि सेल्स के बाद क्या चल रहा है हमारे पास, स्पेयर्स क्या है, गारंटीज क्या है, इंस्ट्रक्शंस क्या है। Maintaining maintaining customer interest and loyalty, जो कस्टमर आप पे वो करते हैं, ट्रस्ट करते हैं, आप उनको किस हद तक मेंटेन करने में कामयाब होते हो। Public relation and market education क्या है कि three three fold effect of market education advertising किस तरह के होते हैं कि हम तीन चीज़ों को किस तरह फॉलो कर सकते हैं मार्केट एडवर्टाइजिंग में। सबसे पहले आते हैं will have to make advertising more quickly, ठीक है, एक तो आपकी वो जो है मोर क्विकली होनी चाहिए, एक्सेप्टेबल होनी चाहिए एंड प्रोडक्टिव इन रिस्पॉन्स होनी चाहिए। जो भी प्रोडक्ट आपने बनाया वो उसका रिस्पॉन्सिव ज़रूर होनी चाहिए को, ठीक है। इतनी लंबी लंबी एडवर्टाइजमेंट कोई नहीं देखता, ठीक है, छोटी छोटी एडवर्टाइजमेंट होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव भी होनी चाहिए। उसके बाद आ जाता है could make less weight advertising possible. अगर आपको पता लगता है कि आप लेस वेट एडवर्टाइजिंग भी बना सकते हो तो उसकी भी कोशिश करें। Whenever advertising is conducted it is likely to be more commercial, ठीक है, जब आप कंडक्ट करते हैं तो इससे आप ज़्यादा से ज़्यादा कमर्शियल करें। कुछ ऐड आपने देखा जो बार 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 आ रहे होते हैं। Thus overall marketing expenses could be reduce if If more was spent on public relations. ठीक हो गया। How to educate the market. अब क्वेश्चन हमारे जहनों में आ रहा है कि हम जो है एजुकेट कैसे कर सकते हैं मार्केट। तो काइंड्स ऑफ मार्केट एजुकेशन, सबसे पहले हम लोगों ने वन दो तरीके हैं हमारे पास जिससे हम मार्केट को एजुकेट कर सकते हैं। पहला तरीका है one kind of market education, prepare the market in advance. सबसे पहले तो आप क्या करो, मार्केट को एडवांस तौर पे प्रिपेयर करो, ठीक है। Also called pre selling. Pre selling कहलाती है आपकी किसी भी चीज़ को इससे पहले प्लानिंग करना, लोगों का माइंड मेकिंग करना। इस तरह से अक्सर आपने देखा है कि प्रोडक्ट मार्केट में बाद में आती है लेकिन उसका धूम जो है पहले मचा दी जाती है, तो उससे हम कहेंगे प्री सेलिंग। ये मार्केटिंग एजुकेशन हो रही है, एजुकेट किया जा रहा है लोगों को। सेकंड जो हमारे पास एजुकेशन आ रही है, occur with product and service that are already on the market, ठीक है। जो चीज़ें पहले ही हमारे पास मौजूद हैं उनके साथ आपने एजुकेट करके बताना है कि आपकी चीज़ दूसरी जो मौजूदा चीज़ें हैं उनसे किस तरह बेहतर है, आप क्या बेहतर चीज़ बेच रहे हैं दूसरे लोगों से, क्योंकि लोग जो है डिफरेंट चीज़ों को पसंद करते हैं। टाइप्स ऑफ मार्केट, मार्केट की क्या टाइप्स हैं। First type of market, the people who sell your products और सर्विस, वो ट्रेड कहलाते हैं, जो लोग आपकी चीज़ों को सेल कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ऑनर खुद तो चीज़ें सेल नहीं कर रहा होता, जो लोगों के साथ आपकी पार्टनरशिप होती है, जो लोग आपके सेल्समैन होते हैं, तो वो आपकी चीज़ों को सेल कर रहे हैं, वो आपके ट्रेड होंगे। और second type of marketing, the people who buy और use your product are customer और यूज़र, ठीक है। आप तो पीछे बैठे हुए हैं जिनकी कंपनी है, ऑनर्स हैं, फ्रंट पे क्या होते हैं, एक कस्टमर होते हैं, दूसरा आपका जो सामने खड़ा बंदा होता है जो उससे डील कर रहा होता है। ये दो तरह की मार्केटिंग होती है हमारे यहाँ। उसके बाद क्या होता है कि इफेक्ट्स ऑफ इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं अडॉप्टिंग मार्केट एजुकेशन स्ट्रेटजी। अगर आप मार्केटिंग एजुकेशन को स्ट्रेटजी को अपना लेते हैं तो उसके इफेक्ट्स क्या होते हैं। It helps to maintain sale resistance, ठीक है, जो आपकी सेल्स में रेजिस्ट आ रहा था उसको मेंटेन करने में हेल्प करती है। Easier for the sales force to achieve adopt achieve adequate distribution prior to advertising. मतलब कि क्या होता है कि ये दूसरे लोगों को ईजियर बनाते हैं। अक्सर आप लोग जाकर कंफ्यूज होते हो कि आपको इस तरह की चीज़ चाहिए वो कहाँ से मिलेगी, तो आपको गाइड किया जाता है कि हमारे पास ये क्वालिटी है इतनी रेंज में, इसमें ये ये चीज़ ये क्वालिटीज़ आपको मिल जाएंगी, तो ये ईजियर बनाता है जब आप किसी को एजुकेट कर देते हैं। It help to reduce the cost of advertising. Advertising की जो कॉस्ट आ रही है उसको हेल्प रिड्यूस करने में हेल्प करता है। उसके बाद क्या, it makes advertising more effective. अगर तो आप मार्केटिंग तौर पे एजुकेटेड हैं तो आपको पता होगा कि ये इतने रेट की चीज़ नहीं है, हमने इसे इतनी रेट में परचेज़ करना है, ठीक है, और इसे क्या है इफेक्टिव भी बनाता है इस एडवर्टाइजिंग को। उसके बाद जो हमारे पास आ जाते हैं techniques adopted for market education. ऐसी कौन सी टेक्निक्स हैं जिसे अडॉप्ट किया जाता है मार्केटिंग एजुकेट करने के लिए। एक मीडिया रिलेशन कंपेन है in press radio and TV, ठीक है, वहाँ पे एक कंपेन चलाई जाती है जहाँ पे आप बता रहे होते हो कि हाँ ये मतलब सेंसोडाइन का ऐड देख रहे हो, वहाँ पे आपको एजुकेट किया जाता है कि अगर आप सेंसोडाइन यूज़ करेंगे तो आपको सेंसिटिविटी नहीं होगी, आपके मतलब मसूड़ों में खून नहीं आएगा, मतलब दिस टाइप आपको ठंडा गर्म नहीं लगेगा। तो मतलब ये आपको एजुकेट किया जाता है ताकि आप इस चीज़ को ख़रीदने की तरफ मुतवज्जे हों, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, testing of testing of proto prototype by prototype by potential user often providing material for media relations, ठीक है। जो आपके अंदर पोटेंशियल आ रही है, आप टेस्टिंग कर लेते हो इसे मीडिया से ही। Production of slides, videos and other audio and visual ads for are use at deal at dealers, ठीक है, कस्टमर कन्वेंशंस और ईटीसी, ठीक है। इनको क्या करना है आपने, प्रोडक्शन ऑफ स्लाइड्स, आपके पास जो प्रोडक्ट है उसकी स्लाइड के ऊपर आप आपने देखा होगा अक्सर चल रहे होते हैं आप लोग गाड़ियों में जा रहे होते हो तो क्या होता है, साइन बोर्ड लगे होते हैं, एलईडीज लगी होती है जहाँ पे कोई ना कोई ऐड चल रहा होता है, ठीक है। उसके बाद आता है वर्क विजिट्स फॉर डीलर्स, ठीक है, डीलर्स के साथ वर्क विजिट होता है। स्पेशल की campaign aimed at particular opinion leaders और इन्फ्लुएंशियल ग्रुप्स, ठीक है, उनके साथ आपने क्या ऐसे ग्रुप्स जो कि अपना सोसाइटी में कोई मुतासर कोई असर रखते हैं, मतलब कि शाहिद अफरीदी से लोग मुतासिर हैं तो उनको आप ऐड में ले लेते हो, उनको प्रोडक्ट यूज़ करते हुए दिखाते हो, लोग खुद ब खुद उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। ये आप क्या कर रहे हो, मार्केटिंग उनको एजुकेट कर रहे हो। The production of printed material which may be needed to support these activities, कुछ ना कुछ प्रिंटेड मटेरियल प्रोवाइड करते हैं जो कि इस एक्टिविटीज़ को मज़ीद आगे प्रमोट करता है, ठीक है। ये आपका था आज का हमारा जो टॉपिक था वो था पब्लिक रिलेशन का जो रोल है वो मार्केट में कैसे होता है। तो मार्केट में उसको सिर्फ कस्टमर को एजुकेट करना होता है और जो इदारा होता है उसके और पब्लिक के दरमियान जो होता है वो रिलेशंस को मेंटेन करना होता है, इमेज बिल्ड करना होता है और, और लोगों को एजुकेट करना होता है।